तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे The Gray Man Movie के बारे में। काफी टाइम से इसकी चर्चाएं चल रही थी, सुनता आ रहा था कि मूवी रिलीज होने वाली है, रिलीज होने वाली है, हाइप क्रिएट की जा रही थी। इवन इसका ट्रेलर भी काफी ज्यादा अच्छा था और यहाँ पर इस मूवी को देखने की एक्साइटमेंट इसलिए भी बढ़ गई थी क्योंकि इसके अंदर Dhanush सर जो है वो अपने कैप्टन अमेरिका भैया के साथ नजर आने वाले थे। तो यहाँ पर इन चीज से इतने बड़े बड़े कलाकार, इवन Ryan Gosling जो है यहाँ पर इसमें मेन भूमिका में नजर आएंगे। तो इतने बड़े बड़े कलाकार जब मूवी में आ रहे हैं तो मूवी देखे बिना कैसे रह सकते थे। तो काफी ज्यादा एक्साइटमेंट थी इस मूवी को लेकर और उम्मीदें भी थी कि यार ये मूवी काफी ज्यादा अच्छी जाएगी। गई या नहीं वो तो इस पूरी वीडियो में आपको पता चल ही जाएगा। अब यहाँ पर जब ये मूवी रिलीज होती है Netflix के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दो घंटे दो मिनट के आसपास इसकी लेंथ रखी गई है। और अब इस स्टोरी की बात कर लेते हैं इस मूवी की। अब एक सीआईए एजेंट है, टेंशन ना लेना, कोई भी स्पॉइलर मैं आप लोगों को नहीं देने वाला हूं। बहुत सोच समझ कर चीजें मैंने इवन मैंने लिखी हैं, पहले भी लिखता था, इवन अब और ज्यादा अच्छे से लिखी हैं। तो एक सीआईए एजेंट है जिसका नाम है सिक्स, मतलब वो छह नंबर वाला, एक दो तीन चार के पांच के बाद जो आता है ना छह, सिक्स। तो यहां पर सिक्स एक सीआईए एजेंट है और उसको बाय एक्सीडेंट अपनी जो डिपार्टमेंट है उसके कुछ डार्क सीक्रेट पता चल जाते हैं, बहुत ज्यादा घिनौने हैं, बहुत गलत काम किए हुए हैं। जब इसको पता चलता है तो इसी के एजेंसी या इसी के डिपार्टमेंट के जो लोग हैं इसी के ऊपर बाउंटी रख देते हैं, या फिर कहेंगे कि जो भी इस सिक्स को मार के लेकर आएगा उसको इतने ज्यादा करोड़ का इनाम दिया जाएगा। अब पूरी दुनिया के जो लोग हैं, या लोग क्या कहूँ असैसिनेट हैं, वो इसको मारने पर लग जाते हैं कि भैया इसको मारते हैं, बाउंटी अच्छी खासी मिलेगी। अब यही चीज है या कहीं यही स्टोरी जो है वो आपको इस मूवी में देखने को मिलेगी, कैसे जो सिक्स है वो अपने आप को बचाता है, जो डिपार्टमेंट है उसकी सच्चाई बाहर ला पाता है या नहीं ला पाता है। तो ये सब चीजें जो है आप ये मूवी देखोगे तभी आपको पता चलेगा। मूवी की जब शुरुआत होती है तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती है, डेफिनेटली लगती है। अगर आपने इसका ट्रेलर भी देखा है या नहीं देखा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप स्टार्टिंग से ही इस मूवी से कनेक्ट हो जाएंगे और आपको लगेगा ये मूवी बहुत ज्यादा अच्छी जाने वाली है, क्योंकि जिस तरीके की इसकी शुरुआत दिखाई गई है एक ऐसा लगता है कि यार चीजों को बहुत अच्छे से डेवलप किया गया है और यहां पर बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट भी किया गया है। खासकर इस मूवी में आपको बहुत ज्यादा जो चीज पसंद आएगी वो है इस मूवी का कैमरा वर्क। मुझे डेफिनेटली शुरू से लेकर आखिर तक इस मूवी का कैमरा वर्क बहुत पसंद आया। खासकर इसके अंदर जो ड्रोन शॉट इसमें लिए गए हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि वो ड्रोन शॉट ही होंगे, बहुत जबरदस्त हैं। जिस तरीके से कैमरा आता है ऊपर से उड़ते, वो बहुत बढ़िया मुझे लगे। आप जब भी आप मूवी देखोगे तब आप वो चीज फील करोगे, और जब आप ये मूवी देख रहे होगे आपको एक चीज और फील होगी कि यार इस मूवी में मेहनत बहुत की गई है, हार्ड वर्क बहुत किया गया है, बहुत अच्छे से चीजों को दिखाने की कोशिश की गई है। और वो दिखा पाते हैं या नहीं दिखा पाते हैं इसके ऊपर तो सवाल उठता है। और जो भी इस मूवी के अंदर एक्शन हमें देखने को मिलते हैं वो भी बहुत ज्यादा बढ़िया। और एक टाइम ऐसा आता है कि जब आपको लगेगा यार इस मूवी में इंटरेस्ट कम हो रहा है, और तभी एंट्री हो जाती है Dhanush सर की। और वास्तव में मुझे लगा था कि यार इनको ज्यादा रोल नहीं दिया जाएगा या फिर दिया जाएगा तो छोटा मोटा ऐसे ही दे देंगे, लेकिन बहुत बढ़िया एक रोल यहाँ पर उनके द्वारा प्ले किया गया है। और इवन एक बार नहीं दो बार इनको मतलब दिखाया गया है वहां पर, मतलब वो चीजें तो मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता, फिर कहोगे यार आपने स्पॉइलर दे दिया, वो चीजें मैं नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन हाँ, अच्छा खासा रोल है। इवन सबसे ज्यादा सरप्राइज किया जो Dhanush सर ने जो फाइटिंग सीक्वेंस जो उनके दिखाए गए, मुझे बहुत पसंद आया, बहुत बढ़िया तरीके से उन चीजों को मतलब डायरेक्ट किया गया है, देखकर मतलब दिल गार्डन गार्डन हो गया इतना अच्छे तरीके से। और इवन इसके अंदर जो Chris Evans यानी जो कैप्टन अमेरिका भैया हैं उनके द्वारा जो नेगेटिव रोल प्ले किया गया है वो भी बहुत जबरदस्त, मतलब वो जो रोल था ना मुझे इतना अच्छा लग रहा था उस चीज को देखकर, जो जो भी गेटअप यानी कि जो कॉस्ट्यूम है जिस तरीके का उनको करेक्टर बनाया गया वो बहुत अच्छा था। और यहां पर एक चीज जो मुझे लगी यार, इस करेक्टर को जो भी मतलब कि जो कैप्टन अमेरिका भैया के द्वारा जो भी नेगेटिव रोल प्ले किया जा रहा था, मुझे लगा यार इस करेक्टर को थोड़ा बहुत और अच्छे से लिखा जाना चाहिए था। उन्होंने Chris Evans सर ने तो बहुत बढ़िया से प्ले किया है, उन्होंने तो भाई हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा अपनी मतलब उसके अंदर दिया है, रोल को बहुत अच्छे से प्ले किया है वहां पर। लेकिन जो एक कमी जो महसूस होगी यार, इसको और अच्छे से डेवलप करना चाहिए था, जो राइटिंग थी इसके ऊपर और अच्छे से की जानी चाहिए थी। जब आप देखोगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ यार हमें इसको और जानने की जरूरत थी, क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग वो आपको करेक्टर लगता है। और Chris Evans सर के द्वारा एक डायलॉग जो यहाँ पर बोला जाता है कि भाई इनकी जो उंगलियां कट जाती हैं, मतलब मूवी में, ऐसा नहीं कि रियल में कट जाती हैं, तो यहाँ पर एक डायलॉग उनके द्वारा बोला जाता है जब वो लड़ाई कर रहे होते हैं तो जिसके साथ लड़ाई करते हैं वो कहते हैं तुझे तो ये उंगलियों की याद आ रही है, तो Chris Evans सर कहते हैं कि नहीं भाई जो चीज है नहीं उसका याद करने का क्या ही फायदा। अब ये इतना आसानी से मैंने बोल दिया, अब मूवी में जब वो आप फील करोगे, उसमें जब एक्सप्रेशन सामने आते हैं और जिस अंदाज में वो बोला जाता है वो भाई साहब चुम्मेश्वर लेवल का बहुत जबरदस्त। नेगेटिव या फिर कहूं कि कमियों की बात करूं इस मूवी में तो देखो यार इस मूवी की कमी है कि लेंथ ही ज्यादा है, इसमें इंटरेस्ट ब्रेक होता है और कहीं कहीं पे क्या फिर कहूं कि कुछ ऐसे सीन हैं जो इलॉजिकल हैं जो आप यकीन नहीं कर पाओगे। फिर आती है कमी इसके अंदर वीएफएक्स की, यार वो वीएफएक्स भी आपको ऐसे लगेंगे कि यार मतलब चीप लेवल के वीएफएक्स हैं। खासकर एक ट्रेन वाला एक इंसिडेंट होता है या फिर जहां पर फाइटिंग सीक्वेंस चल रही होती है उस ट्रेन के ऊपर, तो वो बहुत ज्यादा चीप फीलिंग देगा। वो मुझे लगता है कि यार उसमें इंप्रूवमेंट की जा सकती है। और मैंने कहा ना कि ये मूवी प्रॉमिसिंग या फिर कहीं कि स्टार्टिंग में इतना अच्छा लगता है कि यार ये बहुत बढ़िया जाएगी, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो कुछ चीजें ऐसी आती हैं कि यार मूवी में इंटरेस्ट कम हो जाता है, या फिर इस पूरी मूवी में आप स्टोरी में फोकस करते हैं तो कोई भी ट्विस्ट या फिर सस्पेंस नहीं मिलते हैं, जिससे एवरेज स्टोरी होती है या फिर एवरेज से भी नीचे चली जाती है स्टोरी की। मूवी में बाकायदा अलग अलग लोकेशन का बहुत यूज किया गया, बहुत सुंदर सुंदर लोकेशन है, लेकिन उतनी बढ़िया नहीं लग पाती जितना इससे उम्मीदें की थी। बट बावजूद इसके तो मैं यही कहूंगा कि आप इसे वन टाइम कंसिडर तो जरूर कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10 स्टार। हिंदी में ये मूवी भी आपको मतलब कि बहुत अच्छी लगेगी, डबिंग बहुत बढ़िया की गई है। और जहां तक मुझे लगता है कि जो कैप्टन अमेरिका भैया की जो वॉइस दी गई है वही उन्होंने पुराने वाले जो वॉइस आर्टिस्ट है उन्होंने दी होगी, क्योंकि इसमें मुझे कहीं पर भी फील नहीं हुआ कि अलग वॉइस थी, ये मुझे ऐसा फील हुआ। आप भी बता देना कि अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो आपको कैसा फील हुआ या आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, और नहीं देखी है तो जैसे आप इसको टाइम तो कंसिडर कर सकते हैं, कोई भी ऐसा वल्गर सीन इसके अंदर नहीं है। फाइटिंग सीक्वेंस की बात करूं तो वॉयलेंस सीन कोई ऐसा है भी नहीं इसके अंदर, तो एक फैमिली के साथ या फिर बच्चे भी शायद इसको कंसिडर कर ही सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।